मैंने तो यह बताया भी कि जो E0 cell है इसके calculation के ना तीन method है और मैं कह रहा हूँ तीसरा method सब से जी होगा जिसको कुछ समझ में आए वो तीसरा method से paper में सवाल लगा किया ना रहे और अगर board exam में paper में सवाल आए तो किस हिजाब से solve करना है वो method में बताऊँगा ठीक है ना देख भई सबसे पहला जो यहां पर काड़ा आला मैंने calculation of E0 cell and its application सुनना भई देख सबसे पहला method क्या कहता है क्योंकि तू जानता है कि जो E0 cell है ना इसको मैंने एक तरीके से और भी define किया था क्योंकि है तो electrode potential और अगर electrode potential है तो वो दो मेरे पास को ने एक anode होगा एक cathode होगा उनका difference क्या है मेरे पास E0 of the cell है तो मैं कह सकता हूँ कि यह E0 of the anode minus E0 of cathode भी हो सकता है ठीक है दूसरा मेरे पास क्या हो सकता है E0 cell बरावर E0 of cathode minus के E0 of anode हो सकता है यह बात उन बच्चों के लिए अगर पेपर बोर्ड पेपर में सवाल आता है तो देख भई सीदी जी बात यह है कि जब भी E0 के साथ deal करेगा ना E0 cell के साथ deal करेगा तो same term में deal करेगा same terms में deal से मेरा क्या मतलब है siya number deal से मेरा मतलब है same terms से मेरा मतलब यहेँ की यहांपर कोन ए नट है नट पर क्या होता है oxygen तो इसका मुझे क्या लेना है oxygen potential तो एध्यान रखना कि यहां भी oxygen potential ही लेना है चाहे पेपर में तुझे आरपी गिवन हो लेकिन लेना क्या है लेना ओक्सिडेशन पोटेंसियल ही है तो ओपी माइनस यहाँ पे ओपी ही करना है अगर तुझे क्या हो कैथोड अगर तुझे फॉर्मला लगाना है endost cathode मारे अ eeno a0 cashtode का क्या होता है rp reduction potential होता है तो यहाँ पे तुझे anode पेभी क्या है लेना पड़ेगा rp पेसक anode पे optimization होता है पेसक paper में तुझे oxidation potential गेवन होगा लेकिन तुझे लेना rp ही पड़ेगा ठेक है इसे साफसे तो पेपर में सवाल सौल करना है, ठीक है ना, अभी एक सवाल करबाऊंगों, उसे सारी चीज के लिए रो जाएंगे, अगर पेपर में सवाल लगाना है, जल्दी मिन्टों में, सेकंडों में, मिनट भी नी, सेकंडों में सवाल लगाना है, तो ट्रिक सरफ यह ध्यान रखना नहीं देख भाई अगर मैं E-node cell को define करो तो चीदी चीद बाता है A-node plus के cathode ठीक है ना इन दोनों दे किसको define किया E-node of the cell को define किया और अगर इन्होंने E-node cell को define किया तो simple ध्यान रखियो A-node पे क्या होता है Oxidation प्रोसेस तो CM रहेगी और अगर Oxidation होता है तो A-node का हमेशा क्या लिन है Oxidation Potential और कैथोड पर क्या होता है तो कैथोड पर होता है कौन Reduction तो हमेशा Reduction का इसका मतलब कैथोड का क्या लिन है हमेशा Reduction Potential बोलो अगर किसी को कुछ समझ में नहीं आया तो सर्फ पेपल में यह यह फॉर्मल लगा के apply करना है उत्तर चेक करना है कौनसा A-node प्लस के कैथोड और A-node का Oxidation Potential और कैथोड का Reduction Potential सिर्फ यह दोनों add करने हैं और इन से आप आसानी से क्या निकाल सकते हैं E-node Sell की value निकाल सकते हैं